नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। बिहार में बढ़ते अपराध के मुद्दे को अक्सर उठाने वाले tejashwi yadav ने एक बार फिर से सीएम nitish kumar पर हमला बोला है। इस बार बाकायदा उन्होंने एक रिपोर्ट जारी करके बताया है कि किस तरीके से बीते दिनों पूरे बिहार में अपराध की घटनाओं में बढ़ोतरी हुई है और ये सब कुछ इसलिए क्योंकि उन सभी अपराधियों को सत्ता का संरक्षण मिल रहा है। उन्होंने ट्वीट करते हुए नीतीश कुमार पर हमला बोला है। सबसे पहले आपको वो ट्वीट दिखाते हैं। tejashwi yadav ने अपने ट्वीट में लिखा है कि चार महीने में चार सौ चार दुष्कर्म, आठ सौ चौहत्तर मर्डर, कहाँ है सुशासन और बिहार का लॉ एंड ऑर्डर? कौन ऐसा व्यक्ति है जो यह अस्वीकार करता है कि बिहार में पंद्रह वर्षों में अपराध बढ़ा ही नहीं है? बिहार में अपराधियों को सरकार का सीधा संरक्षण और संपोषण प्राप्त है। इसके साथ ही यहां पर एक फोटो भी उन्होंने ट्वीट की है, जिस फोटो में नीतीश कुमार और बिहार के डी जी पी गुप्तेश्वर पांडे हैं। क्राइम रिपोर्ट, ये रिपोर्ट एक तरीके से दिखाने की कोशिश tejashwi yadav की तरफ से कि देखिए बिहार में बीते चार महीने में चार सौ चार दुष्कर्म हो चुके हैं, आठ सौ चौहत्तर मर्डर हो चुकी है, फिर भी इसे सुशासन की सरकार कहते हैं। तो उनका सवाल ये है क्या नीतीश कुमार बताएं कि आखिर सुशासन और बिहार का लॉ एंड ऑर्डर कहाँ है? तो इस बार tejashwi yadav ने बाकायदा एक रिपोर्ट भी जारी की है। आपको बता दें कि इससे पहले भी tejashwi yadav अक्सर बिहार में बढ़ते अपराध के मुद्दे को लेकर नीतीश कुमार पर हमलावर हैं। इससे पहले भी जब गोपालगंज हत्याकांड सामने आया था उसके बाद से ही वो उन्होंने सबसे प्रमुखता से इस मुद्दे को उठाया था और अब भी उसके बाद भी लगातार वो नीतीश कुमार से बस यही मांग कर रहे थे कि इसमें जो संलिप्त आरोपी बताए जा रहे हैं उनकी जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो। इसके साथ ही कई बार वो ऐसे रिपोर्ट जारी करके बताते हुए नजर भी आते हैं कि बिहार में बीते दिनों जो अपराध की घटनाएं हैं वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जा रही है, लेकिन सरकार उस पर ध्यान नहीं दे रही। और सीधा सीधा आरोप नीतीश कुमार पर यही लगाया जाता है कि नीतीश कुमार यानी कि सरकार का संरक्षण अपराधियों को मिलता है, और जबकि सत्ता पक्ष की तरफ से अक्सर ये बताया जाता है कि लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल में जिस तरीके से हत्याएं और अपराध बढ़े थे उस तरीके का अपराध नीतीश कुमार की सरकार में नहीं है। इसी को लेकर के आरोप प्रत्यारोप दोनों के बीच चलता रहा है। अभी tejashwi yadav काफी ज्यादा एक्टिव नजर आ रहे हैं और खासकर अपराध का एक ऐसा मुद्दा जिस जो हर किसी से जुड़ा हुआ है, जिसको उठाने की कोशिश tejashwi yadav की हर तरफ से होती है। सिर्फ tejashwi yadav ही नहीं बल्कि पूरे विपक्ष के नेता, जितने भी विपक्ष के घटक दल हैं, वो सभी लोग मिलकर इस अपराध के मुद्दे को बड़े ही मजबूती से उठाते हुए नजर आते हैं। हालांकि अब देखना होगा कि सत्ता पक्ष की तरफ से इस पर क्या कुछ पलटवार किया जाता है। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।